सी एम से बोले बाबा रामदेव प्रेम कर चाला पाड दिया गजब का खुटा गार दिया हर्याना में हरिद्वार से बड़ा गुरू कुलम बनाने का एलान हर्याना में भाजपा की सरकार बनने के बाद रही वार 27 अक्टूबर को मुखिमंद्री नयाव सिंग सेनी हरिद्व पहुचे नयाव सेनी ने पतंजली के आचार कुलम में वार्सिक महोसो में शिरकत की इस दोरान योग गुरू स्वामी रामदेव ने हर्याना के चुनाबी परिणाम का जिक्र करते हुए कहा की हर्याना वालों ने तो प्रेम कर चाला पाड दिया गजब का खुटा पाड द पतंजली की तरज पर ही हरिद्वार से भी बड़ा आचार कुलम और गुरू कुलम हर्याना में बनाएंगे रामदेव ने हर्याना के मुखे मंतरी की तारीफ करते हुए कहा की नयाव सिंग सेनी नयाव है अतुलनिय है मेरी दो तीन बार देश की प्रधान मंतरी नरेंद्र नहीं है हमेशा चेरे पर मुस्कान रखते हैं और मोदी जी इनको अतियंत इसने करते हैं हर्याना वालों ने तो प्रेम कर चाला पाड़ दिया गजब का खूटा गार दिया ऐसा खूटा गार दिया जिसको कोई उखाड नहीं सकता ऐसे मुखे मंतरी को अभी नंदन है पू प्रेम में नायव सिंग सैनी ने कहा कि पतंजली आचारे कुलम के बारवे स्थापना दिवस पर मुझे हरीद्वार में आने का मुखा मिला है यह मेरा स्वभाग्य है आचारे कुलम की स्थापना देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी द्वारा की गई थी आज मैं भी और इसथापना दिवस पर हरीद्वार आया हूँ और आज ही के दिन हर्याना के आचारे कुलम और गुरू कुलम बनाने के बड़ी घुष्णा योग गुरु बावा सौमीराम देव ने की है कोशना के पूरा होने के बाद हर्याना में कई देशों से बच्चे पिट्च सक् अधार शिलाबी हर्याना में दिखने लगेगी एक लाग से अधिक बच्चे इस आचारे कुलम में सिक्षा ग्रिंड करेंगे आचारे कुलम में चरित्र निर्माण और देश के लिए कारे करने के गुरिश सिखाए जाएंगे उम्मीद है कि हर्याना में बनने वाला आचारे क वे शुका बहुत बड़ा केंद्र बनेगा